So hey guys, welcome to our channel, hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, तो आज मैंने आपके लिए दो स्टॉक पी किया है, एक का नाम है RPG Life Sciences और दूसरा है गैबरिल, आपके सामने चार्ट लगा हुआ है RPG Life Sciences का, एक सांधार ब्रेकाउट आया है, नीचे से 50 EMA का सपोर्ट भी है और एक ट्राइंगल का ब्रेकाउट भी आया है, so guys, इसमें बाइंग का पूरा सिनारियो बन चुका है, और इसका स्टॉप लॉस और टार्गेट ये होगा, आप इसको नो डाउन कर ले जिए, चुकि हम डेली टाइम फ्रेम पर एनालेसिस कर रहे हैं, तो आप अगर T1, T2 के लिए जाएंगे, तो आपको 15-20 दिन और T4 के लिए जाएंगे, तो एक से 2 महीने तक वेट करना पड़ सकता है, आप बात करते हैं, गैबरिल की ब्रेकाउट आया है, नीचे से 50MA का सपोर्ट ले रहा है, और एक ट्राइंगल बना हुआ है, तो इसमें भी बाइंग कर सकते हैं, और इसका इंपल ट्राइंगल कैसा परफॉर्म कर सकता है, उसका जीता जाकता हुदा रहा है, इसमो ब्रेकाउट के बाद क्या संदार मोमेंटम इसमें हमें देखने के लिए मिला, बट सारे ब्रेकाउट एक समान परफॉर्म नहीं कर सकते हैं, तो गाईज आपके लिए ऐसे जोड़ने में काफी महनत लगती है, तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें, आपसे मिलते हैं नेक्स वीडियो में ठैंक्स वाचे